गोरतरा पेचुल पर्म के पीछे श्रीधाम कॉलोनी शहडोल में श्रीमत भागवत कता ग्यान या कारिकरम बागे बिहारी लाल के कृपा और समस्त श्रीधाम कॉलोनी गोरतरा वासी के अशिरवाद में आज़ित हुआ जो दिनाग 23-23-35-23 सकाया जो थे श्रीमत भागवत कत अश्रमण के लिए ताता लगा रहता है और असपास के दूरदराज से भी भक्त भजन संद्या में शामिल होके बढ़चवड के हिस्सा लेते हैं भजन संद्या में आर्थी के बाद प्रस्वार वित्रण किया जाता है इसके बाद ही भक्त अपने अपने घर को प्रस्तान क को सभी देवों का देव या स्वयünü भगवान की रूप में चरित्र किया गया है इसके अतिरिक्ति पूराण में रस भाव की भक्ति का निरुपण भी किया गया है परंपरागत तोर पर इस पुरान के रच्वेता बेद व्यास को माना जाता है श्रीमत भागवत कता भारती व्यंग का मुकुट मडिय भगवान शुक्रदेव द्वारा महराज रसिक्षित को सुनाए गया भक्ती मार्ग तो मानू सोपान ही है इसके प्रतियक श्रोग में श् उप्या खानों का अदबुद संग्रे है शेडोल भगवत सप्ता के चौते दिन श्री किश्म जन्म उत्सव दूमदाम से बनाएगे सबसापर जन्म के पूर भक्त श्रीदाम कॉलोनी से चलकर पंडाल तक क्रिश्न जी को एक जलक देखने के लिए उस साही थे जिन में एक सुन्दर टोकरे में क्रिश्न रूप से सुन्दर बालक वा नंद बाबा के रूप में अंकित केवत और देवकी के रूप में सुनेहा भारती थे समारों में बड़ी संक्या में भक्त पहुचे जा नंद के घर आनंद भयो जैक अनया लाल की जो कारिवा पुश्व के साथ क्रिश्न जनमुद्सव दूमधाम से मनाए गया